Hello friends, welcome back to your own channel Beginners Point और आज हम देखेंगे कि महंदी का गहरा रंग कैसे पा सकते हैं सावन का मेना शुरू हो चुका है और इसके साथ शुरुआत हो चुकी है तेवहारों की जल्दी तीज आने वाली है और फिर रक्षा बंदन दोनों ही मौकों पर महंदी लगाने का महत्व है ये रही कुछ latest महंदी designs और इनके गहरे देने का तरीका गहरा रंग इने किस तरह से हम दे सकते हैं ये हम देखेंगे ऐसे मिलेगा गहरा रंग साफ हातों पर महंदी लगाएं सबसे पहली चीज सबसे बहुत important point है ये महंदी लगाने से पहले अपने हातों को अच्छे से दो कर साफ कर ले लेकिन कोई cream या lotion उस पर ना लगाएं ये बात अकसर हम लोग भूल जाते हैं अब हम शुरू करेंगे हमारे कुछ points हैं जो important tips है आप देख सकते हैं जिसमें पहली tip है हमारी गर्मी से हमें दूर रहना है महंदी को सुखारते वक्त जो blow dryer का यूज करते हैं जैसे ऐसी चीजों से हमें दूर रहना है कि तक वो जल्दी सूख जाए इसलिए हम यूज करते हैं dryers का इन चीजों का यूज ना करें इन में से निकलने वाली जो गर्म हवा है उसकी वेज़र से महंदी जो है वो melt हो सकती है और उसके कारण आपकी design खराब हो सकती है सेकेंड हमारा tip है waxing और scrubbing ना करें waxing और scrubbing महंदी लगाने से पहले करनी चाहिए बाद में ऐसा अगर आप करते हैं तो जो अपर layer है आपके महंदी की वो निकल जाएगी और आपकी महंदी फीकी पड़ सकती है चीनी और निम्बू का mixture ये तो बहुत important है और ये point mostly सबको पता होता है तो महंदी सूखने लगे तब चीनी और निम्बू का mixture जो है या फिर उनका जो हम paste बना लेना चाहिए वो हमने लगाना चाहिए इससे वो जल्दी से खिरेगी नहीं क्योंकि महंदी सूख जाती है तो और time मिलने वाला था वो नहीं मिल पाता तो इसलिए हमें ये उसके उपर लगाना निम्बू और चीनी का mixture जिससे उसका रंग अच्छा आएगा वो बहुत देर तक आपके हाथों पर बनी रहेगी चिपकी रहेगी next हमारा point है कि हमें सरसो का तेल लगाना चाहिए सरसो का तेल जो है महंदी को हटाने से 30 मिनिट पहले हमें इस तेल को लगा लेना है इससे महंदी आसानी से निकल जाती है और उसका रंग भी गहरा आता है लॉंग के धुए की बाद भी मुस्टी लोगों को पता होती है तो इसमें हमें ये करना है कि महंदी हटाने के बाद में लॉंग के धुए पर कुछ देर के लिए अपने हाथ रखना है इससे भी महंदी का रंग गहरा होता है वक्त दें मतलब अपनी महंदी को रात में अगर आप लगाते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि रात में आपको यह होता है कि आपको काम करने की जरूरत नहीं पड़ती है हाथों को काफी देर तक महंदी जो है वो चिपकी रहती है बिना किसी निकलने के या उसक साबून वाले पानी से बचना है और काम करने के दौरान आप गलव का इस्तमाल कर सकते हैं ताकि महंदी जो है आपका पानी के कॉंटाइक में ना आप है और दो दिन पहले आप महंदी लगाते हैं तो उसका रंग बहुत अच्छा चेड़ेगा क्योंकि महंदी का सबसे भागा तो तो गलाना है और दिन गलाने के बाद में आपको उसे अगले दिन लगाना है ताकि आपके महंदी का रंग अच्छा सके अब हम देखे कि कोई प्रॉब्लम ना हो इसके लिए हमें क्या करना है तो अक्सर लोगों को महंदी लगाने की वज़े से सपीन के और ऐसी प्रॉब्लम्स को दूर रखने के लिए आपको किस चीज का ध्यान रखना है तो पहला है कि केमिकल महंदी जो है वह हम ना लगाए और जादा प्रॉब्लम होने पर तुरंत महंदी हटा दें और ठंडे पानी से अपने हाथों को धोले और अपने मन से कोई ओंट्में अगर जादा प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से कंसल कर सकते हैं तो इस तरह की ये चीजे ध्यान रखना बहुत जरूरी है और आपको ये टिप्स बहुत पसंद आई होंगी और डेफिनेटली आपके काम आएंगी जिसे आप अपने अब महंदी लगाने के समय में अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले थैंक यू सो मच थैंक्स लॉट